इसलाम लेखम स्टूड़न्ट इस लेक्चर में हम डिसकस करेंगे इवन एड़ और फंक्षन को सबसे पहले हम इवन फंक्षन को डिसकस कर लेते हैं कि इवन फंक्षन क्या होगा कि a function f is said to be a function f a function f is said to be a function f is said to be an event if f of minus x is equals to f of x for every for every number x in the domain of x for every number x in the in the domain of f ठीक है अच्छा इसकी example पहले discuss कर लेते हैं फिर आपको मैं समझा देता हूँ कि यह even क्यूं है ठीक है अच्छा example में हमारे पास गिवन है कि f of x is equals to x के और इसके इसके इलावा दूसरा फंक्शन है f of x cause x यह दोनों जो है are even functions are even functions are even functions of x अच्छा सबसे पहले जर इसके explain कर देता हूँ मैं कि even function क्या होता है कि our function f is said to be an even if कि अगर उस function में x की जगा माइनस export किया जाए और वो किसकी को लाज़े वो itself function की को लाज़े तो उस case में जो function होगा वो even function होगा हमने example दी है f of x is equal to x square और f of x is equal to cause x के यह हमने claim किया कि यह दोनों क्या है even function तो हम बारी बारी दोनों को चेक कर लेते हैं first number पर हमने का कि f of x is equal to x square यह क्या है एक even function है definition को follow करेंगे हम simple क्या करेंगे कि x की जगा minus x को put करेंगे original function में तो minus x एजएगा आप x की जगा minus x put करें x की जगा minus x put कि scale लेंगे तो f of minus x किसकी equalा आजएगा x square के तो f of minus x यह x square क्या है यह आपको जो नज़र आ रहे है x square यह किसकी equal है यह तो f of x की equal है ठीक होगा reason आपके साथ लिख लेंगे कि f of x जो था तो आपने देखा कि अगर मैं किसी function में x की जगा minus x को put करूँ ठीक है और simplify करने के बाद वो वापिस अपने आप की equal आ जाए तो उस case में हम कहेंगे so fx is equals to x square is even function ठीक होगी बाद तो यह आपको idea समझा गई होगी कि किस तरह से even function होता है अच्छा दूसरी जो example है वो है cause x की तो वह भी देख लेते हैं f of x is equals to cause x इसमें भी हम वही काम करेंगे कि put x is equals to minus x in 1 तो minus x cause minus x और यह आपको पता है कि minus जो है cause के अंगल में absorb हो जाता है तो यह आ जाएगा cause x की आजाएगा ठीक है यह आप इस तरह समझें कि जो minus हो प्लस हो जाता है अगर cause के अंगल में आ रहो cause यह सीक्रेंट के अंगल में जब भी minus आता है वो प्लस हो जाता है so f of minus x is equals to cause x और cause x f of x यह क्या है यह f of x है reason में वही बात लिखेंगे कि f of x जो है वो cause x के equal आ रहे है ठीक हो गया तो इस तरह से हम यह भी कहेंगे कि so f of x is equals to cause x is even function ठीक होगी बात तो यह definition आपको clear होगी तो definition में हमने यही बात लिखे था अगर किसी function में x की जगा minus x put करें और put करने के बाद उसको simplify करने के बाद वो function खुद आजाए तो हम कहेंगे कि वो जो function है वो क्या है वो हमारे पास even function है अच्छा इसके इलावा ग्राफिक के लिए आपने यह point note करना है कि जो even function का graph होता है even function graph is even function का जो graph होता है even function is even function graph is symmetric about y axis even function graph is even function graph is symmetric about y axis ठीक है अच्छा इसका मतलब क्या है कि हमने का कि even function का जो graph होता है वो symmetric about x axis होता है वो क्या होता है symmetric about x axis होता है symmetric about y axis का मतलब क्या होता है कि वो basically mirror बन रहुता है symmetric about y axis का मतलब क्या होगा कि उसका जो graph है वो y axis के दोनों तरफ एक जैसा होगा ठीक है उसकी मतलब एक एक अपनी image बन रही होगा वो एक reflection होगी एक दूसरे का जो graph होगा ठीक है जैसे कि अगर आप देखे ना हमने जो अभी even function की बात की है ffx के हमने बात की है वो है x square के तो अगर मैं आपको उसकी graph की बताओं तो उसका जो graph होगा ये डेट से मैंने एक coordinate plane बनाया अच्छा उस function को जो graph होगा ना भी मैं चूंके देखें वो कुछ इस तरह से होगा वो इस तरह से होता है ठीक है ये मैंने कोशिश की है कि y के दोनों तरफ एक जतना हो तो इस इस चीज़ को कहते है कि इस सिमेट्रिक है ठीक है तो ये हमारे पास जो graph है ये इसका graph है x square गा f of x is equals to ये x square गा तो symmetric का मतलब क्या होता है मैंने या word use किया है कि even function graph is symmetric about y axis इसका मतलब ये वो जो graph होगा वो y के दोनों तरफ एक जैसा होगा तो इस चीज़ को कहते है कि सिमेट्रिक है इसके इलावा जो दूसरा function हमारे पास वो क्या था f of x is equals to cause x तो उसका जो graph है वो भी आप देख लें वो मैं आपको मना के दिखा देता हूँ कि वो किस तरह से होगा ये हमने एक Cartesian plane लिया अच्छा जो graph होगा ने इस case में हमारे पास let's say मैं यहाँ से start करता हूँ ये first year के course में आपको ये चीज़ें clear होंगी तो ये कुछ इस तरह से graph जो होता है continuous चल रहा होता है तो आप देख सकते हैं कि एक दूसरे के reflection है जैसा कुछ इदर है वह भी क्या है दूसरी तरफ भी क्या है तो इस symmetric का मतलब भी उताब देखे और ये किस के है y axis के आ रहा है हमारे पास ठीक है y axis के symmetric का मतलब जैसे इस शेकल इदर है उधर भी इसी तरह की है तो symmetric का मतलब यह होगा जिसमें आपको यहां से भी मैंने आपको clear किराया कि किस तरह से आएगा और यहां से भी आपने श्याला हम जो next video है वो odd function पर करेंगे तो अपना बहुत सा रशाद लखेगा अल्लाहाँ पेस